हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? तो दोस्तों आज की इस वीडियो में बात करेंगे CTET Fail Students के बारे में, जो बच्चे आपका CTET में फेल हुए हैं। पिछली बार आप लोगों ने CTET दिया और उसमें जो है कुछ नंबरों से आप रह जाते हैं, कोई दो नंबर से, कोई चार नंबर से, कोई दस नंबर से, कोई पंद्रह नंबर से CTET में फेल हो जाते हैं। कुछ बच्चे ऐसे हैं जो कई सालों से CTET देते आ रहे हैं, दो बार CTET दे दिया, तीन बार दे दिया, चार बार दे दिया। कुछ बच्चे तो ऐसे हैं जो पांच पांच बार से CTET देते आ रहे हैं लेकिन उनका ctet pass नहीं हो रहा है। तो क्या वजह क्या है, किस तरह से उनको तैयारी करनी चाहिए, क्या उनकी स्ट्रेटजी होनी चाहिए या क्या गलतियां वो कर रहे हैं, कहाँ पे बात समझ में नहीं आ रही है, मुश्किल कैसे लग रहा है इतना, मतलब ऐसा होना कि बार बार आप एक ही एग्जाम में फेल हो रहे हैं, यहाँ पे कहीं ना कहीं कुछ चीजें मिसिंग है, यानी कि कुछ चीजें ऐसी हैं जो आपको समझ में नहीं आ रही है। ऐसा नहीं है कि आप लोग जो है पढ़ाई में कमजोर है, ऐसा नहीं है कि आप लोग जो है आपके अंदर वो क्षमता नहीं है कि आप CTET को पास कर पाए, ऐसा नहीं है कि आप जो है पढ़ने में अच्छे नहीं है, बिल्कुल ये मिथ है, ये आपके मिस कॉन्सेप्ट, कॉन्सेप्ट है कि आप कमजोर हैं। आप पढ़ाई में कमजोर नहीं है। आप सीधी बात इस बात को यहाँ पे समझो कि आप लोग जो है बचपन से अब तक पढ़ाई करते आ रहे हो। भाई आपने ट्वेल्थ किया, हाई स्कूल किया, ट्वेल्थ किया, ग्रेजुएशन किया, उसके बाद में बीएड पास किया, डीएलएड पास किया, भाई तो ये बिना बुद्धि के थोड़ा कर लिया, या आपके अंदर क्षमता नहीं होती तो ऐसे ही थोड़ा आप पास होकर यहाँ तक टीचर बनने के लिए पहुंच गए। भाई अगर आपको फेल ही होना होता या आप अच्छे छात्र नहीं होते या आपके अंदर बुद्धि नहीं होती तो आप बचपन में फेल हो गए होते। भाई दसवीं पास ना करते, आप बारहवीं पास ना करते, आप तो टीचर बनने जा रहे हैं, बीएड डीएलएड पास कर चुके हैं। तो CTET ऐसी, CTET में ऐसी क्या चीज़ है, कोई ये दूसरी दुनिया का एग्जाम थोड़ा है कि आप इसमें फेल होते रहेंगे, ये आपसे पास नहीं होगा, ऐसा वैसा। एक्चुअल में बात क्या हो रही है, एक्चुअल में कुछ चीजें हैं जो मिसिंग है, कुछ चीजें ऐसे हैं जो आपको पता नहीं चल पा रही है, कहाँ पे वो गलतियां हो रही हैं और आपको बताने वाला कोई नहीं मिल रहा है। एक्चुअल में यही है कि आपको सही टीचर बताने वाला नहीं मिल रहा है कि आपको कहाँ पे पकड़ जमानी है, क्या करना है। तो यहाँ मैं आपको यही चीजें बताने के लिए आया हूँ कि आपको क्या करना है, किस तरह से CTET में पास करना। पहली बार में आप CTET pass कर जाएंगे अगर आप इस चीज को फॉलो करते हैं ईमानदारी के साथ में। और इसी तरह के अगर आप सारे गाइडेंस चाहते हैं और भी जो भी आपके प्रॉब्लम्स हैं उनको सबको जड़ से खत्म करूंगा, तो आप चैनल्स के साथ में ऐड हो सकते हैं। जितने भी नए स्टूडेंट हैं CTET को लेकर के, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लो, साथ में बेल आइकन दबा लो ताकि आपको सारे वीडियोज मिल सके। मैं आपको एक एक करके आपकी जितनी भी प्रॉब्लम होगी, चाहे किसी भी तरह की आपको पढ़ने में दिक्कत हो रही है, सब्जेक्ट याद करने में दिक्कत हो रही है, कोई चीज समझ में नहीं आई, सारे गाइडेंस आपको यहाँ पे दूंगा इसी चैनल पे। एक एक करके सारी प्रॉब्लम कमेंट में बताते रहना, मैं आपको एक एक करके वीडियो के माध्यम से बताते रहूंगा। तो आप चैनल के साथ में जुड़ जाओ, इसको सब्सक्राइब कर लो और बेल आइकन प्रेस कर लो। बाकी तैयारी आपकी पूरी CTET की चली रही है चैनल पे, क्लासेस वगैरह जबरदस्त चल रही है एकदम, और मैराथन क्लासेस भी चल रही हैं, तो सारी तैयारी आप चैनल पे कर सकते हैं। कंटेंट की कोई कमी नहीं है, जबरदस्त पूरा सिलेबस आपको यहीं पे कवर करवा रहा हूँ, इसलिए आप जो है चैनल को सब्सक्राइब करके साथ में जुड़ जाओ और भी वीडियो को लाइक कर लो, ठीक है। चलिए मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर जो है अब आपको करना क्या है, किस तरह से आपको CTET में सफलता मिलेगी, क्या क्या चीजें आपकी मिसिंग है, किस तरह से जो है आपको समझना है सारी चीजें।
एक एक करके बात को हम समझेंगे। देखो, सबसे पहले नंबर पे मैं बात करूँ कि आपने तैयारी नहीं की। भाई एक कारण तो यह है कि आप CTET में इसलिए फेल हो गए क्योंकि आपने पढ़ाई नहीं की, पढ़ाई ही नहीं करी, आप CTET में इसलिए फेल हुए। तो इसका तो कोई इलाज ही नहीं है, है ना? अगर आप तैयारी ही नहीं करोगे तो आप तो फिर तो आप हाँ, CTET तो बहुत बड़ा एग्जाम है, आप जो है कक्षा चार का एग्जाम ना पास कर पाओ अगर आप पढ़ोगे नहीं। भाई एक तो कारण ये हो गया कि आपने पढ़ाई ही नहीं करी, तो फिर इसका कोई इलाज नहीं है। इसमें कोई अब झाड़ झाड़ फूंक करके कोई मंत्र तो डालेगा नहीं कि आप पास हो जाए, है ना? तो इसको तो छोड़ ही दो, अगर आपने तैयारी नहीं की तो फिर तो कोई इलाज नहीं है। आप एक बार क्या, आप तो दस बार में, दस सालों बाद भी पास नहीं होने वाले। दूसरा कारण यह है कि पढ़ाई तो की है, पढ़ाई की है, पूरी अच्छे से पढ़ाई की है और स्टडी की है, लेकिन उसके बाद फेल हुए हैं, तब प्रॉब्लम है। तब आपने मेहनत भी की है और तब भी आपको रिजल्ट नहीं मिला तो प्रॉब्लम है। तो प्रॉब्लम कहाँ आती है आपकी यहाँ कि तैयारी करने के बाद भी आप फेल हो जाते हैं, तो क्या वजह है? नंबर एक तो यह है कि आप प्रश्न सॉल्व नहीं कर पा रहे, और नंबर दो ये है कि आपका टाइम टाइम मैनेजमेंट आप नहीं कर पा रहे। नंबर एक क्या है कि आपने पढ़ाई तो बहुत अच्छे से कर ली है, लेकिन जब आप मॉक टेस्ट लगाने बैठते हैं या प्रीवियस पेपर को सॉल्व करने, मॉडल पेपर सॉल्व करने बैठते हैं, तो, तो वहाँ पे प्रश्न आपके गलत हो जाते हैं, मिस्टेक हो रही है, आप उसको सॉल्व नहीं कर पा रहे। एक प्रॉब्लम तो ये है आपकी। तो यहाँ पे दिक्कत यह है कि जो आपके कॉन्सेप्ट है, जो आपने थ्योरी पढ़ी है, या तो वो अधूरी है, जो आपने थ्योरी पढ़ी है या तो वो अधूरी है, क्योंकि आप थ्योरी कहाँ से पढ़ते हैं, या तो किसी किताब से पढ़ेंगे या फिर आप जो है किसी चैनल पे जाके उसकी वीडियो देखेंगे। तो कई बार ऐसा होता है, मैं यहाँ पे किसी की बुराई नहीं कर रहा हूँ, लेकिन मैं आपको हकीकत बता रहा हूँ। कई बार ऐसा होता है कि जो वीडियोस वगैरह यूट्यूब पर डलती हैं तो वो उतना ही कंटेंट बताते हैं जिसपे व्यूज़ बहुत अच्छे आ सकें। तो आपको जो है पूरी थ्योरी में से एक एग्जांपल ले लूँ अगर मैं कोहलबर्ग का ही या जीन पियाजे का ही, तो जीन पियाजे के सिद्धांत में आपको वीडियो में मिलेगा आपको कि चार स्टेज होती है जी, ये वाली, ये वाली, और इनके अंदर ये गुण है, बात खत्म कर देंगे। लेकिन उससे रिलेटेड क्यों पियाजे का सिद्धांत बना, क्या उसके शैक्षिक सिद्धांत है, कक्षा में से उसका इस्तेमाल कैसे होता है, उसकी आलोचना क्या होती है, उससे रिलेटेड और भी चार पांच कॉन्सेप्ट है, छोटे-छोटे सिद्धांत, वो आपको कोई नहीं बताता। इसका मतलब यह है कि केवल आपको बीस तीस परसेंट ही सिद्धांत बताते हैं और बाकी का जो है छोड़ देते हैं, इसलिए ताकि आप बोर ना हो और व्यूज उनके अच्छा आ जाएं। इस तरह की वीडियोस आपको यूट्यूब पे मिलती है। तो या तो एक कारण ये होता है कि आपने थ्योरी कंप्लीट नहीं पढ़ी, और जब उससे प्रश्न बनेगा आपको लगेगा मैंने जीन पियाजे तो पढ़ लिया, मेरे गलत क्यों हो रहा है फिर, भाई मैंने थ्योरी तो पढ़ ली लेकिन प्रश्न मेरा गलत हो रहा है। वजह यह है कि थ्योरी पूरी नहीं पढ़ी पाए, है ना, ये होता है आपका। और कई बार किताब भी ऐसी होती है, आपके पास लोकल किताबें होती हैं, तो उसमें कई बार होता है कि थ्योरी पूरी दी भी नहीं होती, तो एक वजह ये हो सकती है। तो इसके लिए दो तरीके हैं, या तो एक आपका यह है कि भैया बीएड की या डीएलएड की जो बुक्स होती है ना, जो बीएड वाली लेवल की होती हैं, जो यूनिवर्सिटी में मिलती है, ऐसी लोकल किताबें नहीं जो किताब ऐसे मिल जाए किसी भी लोकल राइटर की, वो वाली किताबें होती हैं। जैसे एस के मंगल, मंगल मैं एग्जाम्पल दे सकता हूँ, या फिर आपका जो है किताबें हैं अरुण कुमार की साइकोलॉजी है, ये वाली जो किताबें हैं ये होती है स्टैंडर्ड वाली, जो पूरा सिद्धांत या पूरी थ्योरी आपको एक साथ देती हैं। अब उतना समय नहीं है कि आप इतनी बड़ी किताबें पढ़ पाएं, ये भी एक आपका फैक्ट है।
तो यहाँ पे आ, तरीका ये हो सकता है कि आप जो थ्योरी पढ़ेंगे या तो वो आप जो है मैराथन क्लासेस से कर लो। मैंने भी खुद ही मैराथन क्लासेस आपको कराई है और मैं पूरा आपको एग्जाम के हिसाब से डिटेल में ही कराता हूँ। मैं कभी भी चाहे एक, एक दिन, दो दिन या चार दिन में आपको लेट कराऊँ क्लास, लेकिन मैं आपको डिटेल में ही कराता हूँ ताकि आपका एग्जाम में क्वेश्चन फंस सके। तो या तो एक तरीका ये है, और दूसरा कारण ये है आपका प्रश्न सही ना होने का ये कारण है कि थ्योरी पढ़ने के बाद आपने प्रैक्टिस नहीं करी। तो एक कारण ये हो सकता है कि आपने प्रैक्टिस अच्छी नहीं करी। तो क्योंकि ऐसा होता है कई बार, कई बार नहीं हमेशा ये होगा कि थ्योरी पढ़ने के बाद जब पहली बार क्वेश्चन सॉल्व करते हैं तो क्वेश्चंस आपके सही नहीं होते, क्योंकि क्वेश्चन पूछने का जो वे है, जो उसकी लैंग्वेज है, वो बदल जाती है। तो आपको थ्योरी के साथ साथ प्रश्न की लैंग्वेज को भी समझना पड़ता है। वो कैसे आएगी? वो आएगी प्रैक्टिस से। प्रैक्टिस कहाँ से करोगे? पीवाईक्यू से, यानी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर से ही प्रैक्टिस आपको करनी पड़ेगी सारे ही सब्जेक्ट की। सीडीपी मान लीजिए बहुत अच्छों की सीडीपी बहुत अच्छी हो जाती है क्योंकि आप बार बार प्रैक्टिस करते रहते हैं, लेकिन दूसरे ऐसे सब्जेक्ट हैं जो आपको बहुत मुश्किल लगता है, नहीं होती उनकी प्रैक्टिस। वजह यही है कि आपने उनको छू छूने की कोशिश ही नहीं की। अब जैसे मैथ से आप सबको डर लगता है क्योंकि आपने मैथ करा नहीं है, है ना? आप अगर डेली के दस क्वेश्चंस अपनी किताब उठाओ प्रीवियस पेपर और कोशिश करो दस क्वेश्चन डेली करने की, तो पांच दिन के बाद आपके जो है दस में से आठ सही होने लग जाएंगे अगर आप करोगे। बहुत बेसिक होता है, लेकिन आप कोशिश नहीं कर रहे हो, प्रैक्टिस नहीं कर रहे हो, एक कारण ये हो रहा है। दूसरी बात है आपकी टाइम मैनेजमेंट। टाइम मैनेजमेंट में दिक्कत कहाँ आती है आपकी कि आप जो है समय ज़्यादा ले लेते हैं प्रश्न को सॉल्व करने का। आपकी तैयारी भी अच्छी है, प्रश्न भी आप सही सॉल्व कर लेते हैं, लेकिन दिक्कत कहाँ आती है कि सॉल्व करते समय टाइम ज़्यादा लग जाता है। इसके दो कारण होते हैं। नंबर एक तो यह है कि आपका रीडिंग स्किल कमज़ोर है। रीडिंग का मतलब ये होता है कि समय ज़्यादा ले लेते हैं आप प्रश्न को पढ़ने के लिए। तो आपकी हिंदी कमज़ोर है या इंग्लिश, जिस मीडियम में भी आप एग्जाम देते हैं, तो आप इससे मान लीजिए इस लाइन को ही मैं पढ़ने को कहूँ तो इस लाइन को पढ़ने में अगर आप दस सेकंड ले लेंगे तो आपकी रीडिंग कमज़ोर है। इस लाइन को पढ़ने में दो ही सेकंड लगने चाहिए आपके। तो प्रश्न को जितनी जल्दी पढ़ पाओगे उतनी जल्दी सॉल्व कर पाओगे। तो ये पढ़ने का तरीका भी यही है आपका कि रिटर्न में मटेरियल को पढ़ना स्टार्ट करो, चाहे किताब से पढ़ो चाहे प्रीवियस पेपर ही पढ़ो। तो रिटर्न में जब तक आप नहीं पढ़ोगे ना तो तब तक दिक्कत आएगी। तो इसलिए आपको पढ़ने की आदत डालनी पड़ेगी। क्वेश्चन जब आप सॉल्व करोगे तो पढ़ोगे, जाहिर सी बात है। दूसरा कारण यह है आपका, एक तो रीडिंग हो गई, आपकी रीडिंग स्किल कमजोर है। दूसरा कारण यह है टाइम मैनेजमेंट ना होने का कि आपका जो कॉन्सेप्ट है वो दिमाग में रिकॉलिंग पावर कम है। रिकॉलिंग पावर को भी बढ़ाया जा सकता है। मैं कभी भी ये नहीं कहता कि क्षमता ना बढ़ाई जा सके, क्षमता तो हमेशा बढ़ती है। अगर आप प्रश्न तो आपने पढ़ लिया और फिर पढ़ लिया जीन पियाजे का, या मान लीजिए आपने मैथ का ले लिया तो वैन हेले का सिद्धांत आप पढ़ रहे थे और प्रश्न तो आपको समझ में आ गया कि इसने चरण पूछा है। अब आप यहाँ पे उंगली रख के सोच रहे हो यार तीसरा चरण था, तीसरे में तो ये होता है, आ, चौथे में, इसका मतलब आपकी चीज पढ़ी हुई है लेकिन आपको रिकॉल करने में बहुत टाइम लग रहा है। वजह क्या है? अभ्यास की कमी, यानी कि आपका दिमाग में लॉन्ग टर्म मेमोरी में वो चीज ना गहराई से सेव नहीं हुई और सेव होने के बाद उसका प्रयोग नहीं हो पाया। जो चीज का प्रयोग नहीं होता उसको भूलोगे। जैसे मान लीजिए खाना ही आपने अगर पंद्रह बीस दिन से बनाया नहीं है या एक महीना हो गया, तो जब आप खाना बनाओगे तो आप किचन में अरे यार चाय पत्ती कहाँ रखी होती है, अरे यार ये नमक कहाँ होता है, ढूंढोगे आप तो टाइम लगेगा। लेकिन अगर आप डेली किचन में जा रहे हो और डेली खाना पका रहे हो तो दो सेकंड लगता है आपको, आँख बंद करके भी यहाँ आपका चूल्हा चल रहा है, ऐसे हाथ डाल के नमक उठा लेते हो, इतना परफेक्ट आप हो जाते हो। तो सेम वही कॉन्सेप्ट है कि दिमाग में पड़े हुए कॉन्सेप्ट का कितना यूज आप कर रहे हो, जब तक उसका इस्तेमाल नहीं होगा तब तक रिकॉलिंग पावर बढ़ेगी नहीं। तो आपने चीजें समझ ली है, पढ़ ली है, पूरा थ्योरी भी, प्रश्न भी, सब चीजें, लेकिन उसका इस्तेमाल नहीं हो रहा, तो इसलिए रिकॉलिंग पावर नहीं बढ़ेगा। इस्तेमाल कब करेंगे आप? जब प्रीवियस पेपर की प्रैक्टिस करेंगे। तो जितना ज़्यादा आप प्रैक्टिस करेंगे तो आपका जो सिद्धांत है, जो भी थ्योरीज आपके दिमाग में है, जो भी कॉन्सेप्ट है, वो आपके शॉर्ट टर्म मेमोरी में भी सेव हो जाएंगे, लॉन्ग टर्म मेमोरी के साथ में सेव, शॉर्ट टर्म में भी, तो आपको एकदम से याद आएंगे। जिस चीज़ की आपकी बार बार आप यूज़ करते हैं वो आपकी आगे दिमाग में आ जाती है, तुरंत याद आती है। तो इससे क्या होता है, जैसे मैं अभी मैं आपसे कह दूं पाड़ क्या है, आप सबको पता है पाड़ क्या है। मैं आपसे कहूँ कि संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत किसने दिया? जी जीन पियाजे ने दिया, तुरंत एक सेकंड लगता है, है ना। लेकिन अगर मैं कह दूं आपके सामाजिक अधिगम का सिद्धांत किसने दिया, बैंड बज जाएगा। आप कहोगे वाइगोत्स्की ने, अरे भाई बैंडुरा ने दिया है सामाजिक अधिगम का सिद्धांत। जो आपका वाइगोत्स्की ने दिया है वो सामाजिक सांस्कृतिक विकास का सिद्धांत है। तो ये है दिक्कत। तो जो चीज आपने, क्योंकि बैंडुरा का सिद्धांत कभी यूज ही नहीं कर रहे, लेकिन पढ़ा जरूर होगा आपने बीएड में, है ना, बीएड में डीएलएड में सब पढ़ के आ रहे हो ना, लेकिन बैंडुरा का सिद्धांत यूज नहीं हो रहा CTET में, इसलिए आपकी रिकॉलिंग पावर कम हो गई। बताओ उसने क्या कहानी सुनाई थी बच्चों को? एक कहानी उसने भी सुनाई थी आपकी, जैसे कोहलबर्ग ने कहानी सुनाई थी वैसे बैंडुरा ने भी सुनाई थी बच्चों को कहानी, लेकिन आपको याद ही नहीं होगा क्योंकि उसका इस्तेमाल ही नहीं हो रहा है। चीज ये है आपकी कि आपको प्रैक्टिस माहिर करके करनी पड़ेगी, तगड़ी करके। तो जितनी ज्यादा प्रैक्टिस करोगे उतना ज्यादा आपका टाइम घटता चला जाएगा, प्रश्न को सॉल्व करने में दस बीस सेकंड लगेंगे और आपका टाइम टाइम मैनेजमेंट अपने आप होता चला जाएगा। अब आप कहोगे सर इतने कम दिन बचे हैं, कैसे प्रैक्टिस होगी? हो जाएगी। पांच दिन भी काफी होते हैं, पांच दिन भी जबरदस्त प्रैक्टिस कर ली ना तो छठे दिन यूं सॉल्व हो रहे होंगे। आपको लगता है ऐसा है, पहले दिन मुश्किल लगता है, दूसरे दिन आसान, फिर तीसरे दिन और आसान, फिर और आसान। तो पांच दिन भी प्रैक्टिस करोगे काफी है, लेकिन करो, डरो मत, करने करनी पड़ेगी। अब नेक्स्ट पॉइंट पे आते हैं, वो ये है कि हर बार जो है आपके एक जैसे नंबर आ रहे हैं, बढ़ते नहीं है। क्या कह रहे हैं? हर बार एक जैसे नंबर आ रहे हैं आपके, नंबर आपके जो है बढ़ नहीं रहे हैं। यानी कि हर बार जो है मान लीजिए इस बार आपके पिचहत्तर नंबर, उससे पिछली बार आपके अठहत्तर थे, इस बार जो है बहत्तर ही रह गए, अगली बार जो है आपके अस्सी नंबर थे। अब इससे ऊपर नहीं बढ़ते हम, कभी पिचासी या नब्बे बजा ही नहीं रहे। वजह क्या है आपका कि हर बार एक ही काम को कर रहे हैं, हर बार एक ही जैसी प्रैक्टिस कर रहे हैं, एक ही जैसी पढ़ाई, उसमें कमियां ढूंढने की कोशिश नहीं कर रहे आप। अब कमियां ढूंढेंगे कैसे आप? देखो मैं आपको तरीका बता देता हूँ। ये तरीका जो मैं अब आपको बताने वाला हूँ ना, ये लास्ट तरीका, ये मेरा खुद का तरीका है जो मैं अपने लिए यूज करता हूँ, और यही वो तरीका है जो आपके नंबर इंक्रीज करता है। यूनिवर्सल, अमेरिका में भी जाओगे, अमेरिका की हार्वर्ड यूनिवर्सिटी में भी चले जाओगे ना, यही तरीका बताएँगे। ये यूनिवर्सल है, पूरी दुनिया का तरीका है जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ। वो ये है भाई साहब कि आप अपने एनालिसिस करो और अपनी मिस्टेक्स को अलग करने की कोशिश करो। छानते हैं आप मिस्टेक्स को अलग। जैसे फॉर एग्जांपल आपने डेढ़ सौ क्वेश्चंस का एक पेपर सॉल्व किया और डेढ़ सौ में से आपके अस्सी सही हो गए, तो इसमें से गलत कितने हुए आपके? सत्तर क्वेश्चंस आपने गलत कर दिए। अब ये सत्तर क्वेश्चंस को आपको बाहर निकालना है, एक अलग पेपर पे लिखना है। अब पहले दो तरीके से निकालना है, एक तो निकालना है सब्जेक्ट वाइज। तो जैसे आपके पाँच सब्जेक्ट थे मान लीजिए CTET में, तो उनमें से कौन से सब्जेक्ट ऐसा था जिसमें सबसे ज्यादा कम नंबर आए हैं। जैसे मान लीजिए सीडीपी में आपके बढ़िया नंबर आ गए, हिंदी में बढ़िया आ गए, एसएसटी में आपके जो है कम नंबर आए हैं, तो एसएसटी को बाहर निकालो। और एसएसटी में भी ये देखो इतिहास में सही आए हैं, हिस्ट्री में आपके सही आए हैं या फिर सिविक्स में सही आए हैं, ज्योग्राफी में कम आए हैं, तो ज्योग्राफी को बाहर निकालो। इस तरह से सब्जेक्ट को बाहर निकालो। तो जिस सब्जेक्ट में आपके कम नंबर आ रहे हैं उसकी थ्योरी पढ़ना स्टार्ट करो। अब उसमें से उसके उस पर ज्यादा ध्यान दो। एक तो ये तरीका है। दूसरा यह है कि एक ही सब्जेक्ट में बराबर नंबर आए जा रहे हैं हर बार। जैसे सीडीपी में मान लीजिए आपके जो है पच्चीस नंबर आते हैं, कभी चौबीस आते हैं, कभी तेईस और कभी ट्वेंटी सिक्स या कभी बाईस आ जाते हैं। आप चाह रहे हैं कि मेरे पच्चीस में से उनतीस नंबर कब आएँगे? आपने दस बार टेस्ट दे लिया, दस दिन हो गए लगातार सीडीपी सीडीपी की तैयारी करते, पता नहीं चल पा रहा। तो यहाँ पे तरीका यह है आपका कि इसमें से पाँच क्वेश्चन जो आपके गलत हुए हैं, ये पाँच क्वेश्चंस कहाँ से गलत हुए हैं, कौन से सिद्धांत से, कौन से टॉपिक से, अब ये बाहर निकालने पड़ेंगे। एक तो मेरा मान लीजिए कोलबर्ग वाला जो है हर बार गलत होता है, है ना। एक मैंने पॉइंट निकाला दूसरा कि मेरा जो है डिसेबिलिटी वाला प्रश्न हर बार गलत होता है। एक मैंने निकाला यहाँ पे कि मेरा आरपीडब्ल्यूडी एक्स से अगर कोई क्वेश्चन आ जाए तो इससे गलत हो जाता है। एक और मैंने निकाल दिया कि मेरा हास्यकरण वाला क्वेश्चन अगर आता है तो वो गलत हो जाता है। तो ये मैंने छह सात टॉपिक जितने भी प्रश्न थे वो अलग निकाल लिए मैंने। अब मुझे नेक्स्ट डे जब मैं पढ़ूँगा तो मुझे पूरी सीडीपी नहीं पढ़नी पड़ेगी, मुझे पूरी किताब पढ़ने की जरूरत नहीं है, पूरी थ्योरी पढ़ने की जरूरत नहीं है। मैं सिर्फ इन्हीं पाँच क्वेश्चंस को या पाँच टॉपिक को अब पढ़ूँगा थ्योरी, चाहे गूगल से चाहे मेरी क्लासेस से पढ़ लो, क्लासेस आपकी है। कोई भी टॉपिक लिखोगे ना Kohlberg by SA Teacher Academy आ जाएगा। तो तब आप इसको पढ़ के इसका कॉन्सेप्ट क्लियर करके तब इसके प्रश्न सॉल्व करोगे तो सही हो जाएँगे। हो सकता है इनमें से तीन ही सही हो, दो अभी भी मिस्टेक हो जाएँ, लेकिन आपके पच्चीस से अट्ठाईस हो चुके होंगे। अब जो दो बचेंगे उनको अगले दिन पढ़ लो। तो इस तरह से नंबर बढ़ते हैं। स, हर सब्जेक्ट में आपको ऐसे ही करना है। अपने गलत वाले प्रश्नों को अलग निकालो। मैं ये नहीं कह रहा तीस में से तीस ही लाने होते हैं, वो लाने भी नहीं है आपको, कोई दिक्कत नहीं है। सेकंड लैंग्वेज आपकी कमजोर है ना, मत लाओ ज्यादा। आप मान लीजिए आपकी सेकंड लैंग्वेज कमजोर है तो तीस में से पंद्रह ले आओ, कोई दिक्कत थोड़ी आ रही है, पंद्रह भी ले आए तो बाकी में अच्छे नंबर लाओ। मान लीजिए आप जो है सीडीपी मान लीजिए ट्वेंटी सिक्स लेके आ गए आप, हिंदी में भी मान लीजिए ट्वेंटी एट लेके आ गए आप, मान लीजिए एसएसटी में आप चालीस नंबर ले आए साठ में से, तो सेकंड लैंग्वेज में अगर पंद्रह भी आ जाएँगे तो कोई दिक्कत थोड़ी है। लो देख लो, देखो आठ और छः कितने हो जाएंगे, चौदह, चौदह पाँच उन्नीस, बचा एक, दो और दो चार, चार दूनी आठ, नौ दस, एक सौ नौ नंबर आ तो रहे हैं। पास होने के लिए तो बहुत ज़बरदस्त नंबर ही है, क्या दिक्कत आ रही है। तो अगर एक सब्जेक्ट कमज़ोर होता भी है तो कोई दिक्कत थोड़ी है। अगर इसमें दस भी आएंगे ना आपके, दस भी, तो भी कितने बैठेंगे आपके, तो भी आपके मान लीजिए यहाँ पे आ, पाँच नंबर कम कर दो इसमें से, तो एक सौ चार नंबर आ जाएंगे। कोई प्रॉब्लम थोड़ी होती है। आपका अगर एक सब्जेक्ट कमज़ोर भी है तो भी कोई दिक्कत नहीं है, टेंशन मत लो। अब आप टेंशन लेने लगते हो ना तो उससे बाकी सब्जेक्ट पे भी इफेक्ट पड़ जाता है। तो सबसे बड़ी बात यह भी है कि आपको अपने दिमाग पे कंट्रोल रखना है, मुझे टेंशन नहीं लेनी, और मैनेज कर लो कि मुझे इस सब्जेक्ट में इतने नंबर चाहिए, इसमें इतने टारगेट बना लो अपना कि मुझे सीडीपी में पच्चीस चाहिए, हिंदी में पच्चीस चाहिए, एसएसटी में मुझे मान लीजिए मेरी बहुत कमज़ोर है तो अगर मैं साठ में से चालीस भी नहीं तो पैंतीस तो ले ही आऊँगा, है ना, या ले आऊँगी तो पैंतीस भी ले आओ, कोई दिक्कत थोड़ी है। मान लीजिए पच्चीस सीडीपी में टारगेट कर लो, पच्चीस हिंदी में टारगेट कर लो, पैंतीस मान लो इसमें टारगेट कर लिए मैंने एसएसटी में, दस नंबर मैंने मान लिए इसमें टारगेट कर लिए, तो हो सकता है इसमें देखते हैं जोड़ के कितना हो जाएगा, पाँच या पंद्रह, बचा एक, दो दो चार, चार और एक पाँच, पाँच और तीन आठ और एक नौ, तो नाइन्टी फाइव नंबर तो फिर भी आ गए, तो पास तो मैं भी हो गया, कोई दिक्कत थोड़ी हो रही है। और ज़्यादा मेहनत करेंगे तो अच्छे नंबर आ जाएंगे। CTET में फेल आप नहीं होगे अगर आप थोड़ा सा मैनेजमेंट संभाल लें तो। आप मैनेजमेंट नहीं संभाल पाते इसलिए दिक्कत आती है। तो देखो ये फंडे इस्तेमाल कर लो जो जो मैंने आपको बताया है, फिर मुझे बताना दो तीन दिन के बाद, अगर इंक्रीमेंट नहीं हुआ तो फिर बताओ मुझे, फिर मैं आपको और चीज़ें भी डेली बता ही रहा हूँ। अगर कोई और प्रॉब्लम होगी तो कमेंट में लिख देना, मैं आपको वहाँ पे भी बताऊंगा। और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं कि प्रीवियस पेपर की प्रैक्टिस जो है वो इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि मैं कह मतलब आप खुद आ, सोचो, प्रीवियस पेपर से ही आपको पूरा CTET नया बनता है, बिल्कुल नए प्रश्न जितने भी आएंगे उसी आधार पर बनेंगे। तो जितनी ज़्यादा आप प्रीवियस पेपर की प्रैक्टिस कर लोगे उतना ज़्यादा आपके अच्छे नंबर आएंगे, इसमें कोई दो राय नहीं है, हंड्रेड परसेंट सत्य बात यही है। अगर प्रीवियस पेपर के आपने आ, हर सब्जेक्ट के 200-200 क्वेश्चन भी प्रैक्टिस कर लिए ना तो आपका CTET नहीं रुकने वाला, लिख के ले लो मेरे से। और इसके लिए क्या करना है मैं आपको बता रहा हूँ, इसके लिए मैं ये आपका साथ देने आ रहा हूँ खुद ही, कल से ही मैं आपको प्रीवियस पेपर की marathon, CTET previous year question paper की मैराथन मैं आपको कराने वाला हूँ, ठीक है। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की सब्जेक्ट वाइज मैराथन करा रहा हूँ मैं आपको कल से, ठीक है। हर सब्जेक्ट की मैराथन कराऊंगा, इसमें 2011 से 2024 तक के सारे क्वेश्चन ऐड कर दूंगा जितने इंपॉर्टेंट आने वाले हैं आपके, और एक ही क्लास में, एक वीडियो में एक सब्जेक्ट खत्म होगा आपका। पेपर वन की अलग करा दूंगा, पेपर टू की अलग करा दूंगा, एक वीडियो में एक पेपर खत्म। हो सकता है वीडियो आपकी छह घंटे की जाए, हो सकता है सात की जाए, हो सकता है आठ की, ये दिक्कत नहीं है। एक वीडियो में कम से कम दो सौ से दो सौ, ढाई सौ या तीन सौ क्वेश्चंस रहेंगे एक वीडियो में। और इसके अलावा मैं कह रहा हूँ आपको दोबारा कुछ पढ़ने की जरूरत पड़ेगी नहीं। थ्योरी तो आपको मैंने पढ़ाई दी है, जो बची है वो भी करा दूंगा एक दो दिन में जल्दी।
इसके अलावा कोई और नहीं, इतनी प्रैक्टिस अगर आपने कर ली, पूरी वीडियो देखनी है, चाहे आप तोड़ तोड़ के देख लेना। मान लीजिए छह घंटे एक साथ समय नहीं मिलता, मैं मानता हूँ घर के काम भी होते हैं, तो दो दो घंटे करके तीन बार में देख लो। दो घंटे सुबह को देख लिए, दो घंटे लंच में देख लिए, दो घंटे रात को सोते टाइम देख लिया, बात खत्म, ऐसे कर लो। तो ये आप इसको जरूर देखें और एक क्लास आपकी तीन बजे हुआ करेगी डेली, ठीक है जी। बाकी जो है चैनल के साथ में जुड़ो अभी से, जितने बच्चे भी नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करो। जो भी आपकी परेशानी दिक्कत होगी उसको कमेंट में लिखो, नेक्स्ट वीडियो में मैं आपको सारी परेशानी आपकी दूर कर दूंगा। क्या हो गया भाई टच में? अच्छा एक सेकंड भाई, एक चीज़ रह गई है आपकी, इसलिए टच ऑन करना पड़ेगा। वो बोर्ड वाली टच चल रही थी, लैपटॉप वाली नहीं थी, तो अभी लैपटॉप खुला है इसलिए यहाँ पे दोबारा चालू करनी पड़ती है, ठीक है जी। देखो तो मैं आपको कह रहा था कि ये CTET previous year question paper लिख के सर्च करो अभी जाके यूट्यूब पे, और आपके सामने ये मॉडल पेपर आएंगे। तो पुराने बच्चे तो देख ही रहे हैं, जो भी नए बच्चे हैं वो भी देखो इनको जाके, ये सीबीएसई के मॉडल पेपर हैं आपके, ठीक है, ये मॉडल पेपर हैं, तो इनको जाके देखो आप। ये आपके बहुत ज़बरदस्त क्वेश्चंस हैं, इनमें से ही प्रोबेबिलिटी है आपकी कि यही क्वेश्चंस आपके जो है CTET में देखने को मिलेंगे, तो जाके ये देखो, ये बहुत ज़बरदस्त है। देखो सात जुलाई 2024 का पेपर, ये ज़बरदस्त है आपके, यहाँ से देखो। उसके अलावा नोट्स पढ़ो कंटेंट के लिए, कंटेंट के लिए क्लासेस तो देख ही रहे हैं आप, उसके साथ में पढ़ेंगे नोट्स। अगर नोट्स आपने पढ़ लिए तो आपका फिर आपको किताब वगैरह कुछ भी पढ़ने की जरूरत नहीं है, इसी से सारी चीज़ें हो जाएंगी। तो ये आपका ऐप ऐप है हमारा जो आपको मिलेगा प्ले स्टोर पे, इसको डाउनलोड करो, वहाँ पे फर्स्ट पेपर सेकंड पेपर दोनों के नोट्स मिलेंगे, उनको आप जो है वहाँ से परचेज करो और उसको पढ़ो, उसमें से ही आपका जबर पूरा पेपर आएगा। अभी जो आपका जनवरी में पेपर हुआ है उसमें 126 नंबर नोट्स में से फंसे थे। अब सोच लो आप नोट्स कितने इंपॉर्टेंट है। ये नोट्स जरूर पढ़ लेना, चाहे आपने किसी का पेड कोर्स भी खरीद रखा होगा ना, तब भी ये नोट्स जरूर पढ़ लेना एक बार। तो मैं आपको ये रिक्वेस्ट रिक्वेस्ट कर रहा हूँ आपसे कि अगर ctet pass करना चाहते हो तो ये नोट्स जरूर पढ़ लो एक बार यार। बिल मैं नहीं चाहता दोबारा से फिर आप जो है एक बार और CTET का फॉर्म भरना पड़े। इस बार CTET निकालो और फिर आगे दूसरे एग्जाम की तैयारी करेंगे, सुपर टेट की वगैरह वगैरह, डीएसएसबी भी केवीएस से आने की उम्मीद हो रही है, तो CTET आपका ये निकलना चाहिए। तो इसलिए नोट्स जो है सब लोग जरूर ले लें, ठीक है। ज़्यादा लालच मत करो यार, चार सौ रुपये के नोट्स हैं, इतने का तो एक बर्गर खा जाते हो आप एक दिन में। तो ये यहाँ पे लालच करते हो जो भविष्य बनाने वाली चीज़ है, तो ये यहाँ पे मुझे बात समझ नहीं आती कि लालच करते क्यों हो आप। पहले महंगी चीजें हुआ करती थी, अब तो इतनी सस्ती चीजें हैं, पढ़ाई इतनी सस्ती हो गई है। चार सौ रुपये तो कक्षा तीन के बच्चे की फीस है, और ये हम इतने सस्ते में आपको चीजें देते हैं। यहाँ भी आप जो है सोचते हो पता नहीं हमें जो है आ, क्या भ्रम पैदा हो रहा है ना, दिमाग में डाउट। अरे इतनी जबरदस्त चीज है आपको कि आप सत्ताईस अट्ठाईस किताबों का निचोड़ है नो, इस नोट्स में। किताबें खरीदने जाओगे बारह तेरह हजार की किताबें हैं, और उसको बारह तेरह हजार की कीमत वाली चीज को हम चार सौ पाँच सौ में दे देते हैं आपको, तो उसकी कीमत आप समझते नहीं हो। तो और जबकि रेशियो इतना तगड़ा है कि जितने लोगों ने नोट्स लिया है ना आज तक, उसमें से 98% लोग पास हो जाते हैं, तो इतना तगड़ा रेशियो है। तो इसलिए आप जो है सब लोग जाओ और नोट्स पढ़ो, बाकी जो जो चीज़ें मैंने बताई है उसको फॉलो करो, क्लासेस डेली करो, CTET आपका निकलेगा ज़रूर। चलिए मिलता हूं मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।